Types of eggs, first the contents, classification of eggs, alecithal eggs, microlecithal egg, mesolecithal eggs, macrolecithal eggs, then the homolecithal egg, centrolecithal eggs and the telolecithal eggs. Just students, सबसे पहले हम बात करते हैं ये एग्स की जो टाइप्स हैं हम किसी कंटेक्स्ट में डिस्कस कर रहे हैं। क्योंकि एनिमल्स जो हैं वो अगर हम उसके स्पीशीज देखते हैं तो वो they are more than one million, one three, one point three या इससे ज़्यादा मिलियन जो है टाइप्स हैं, मिलियन जो है वो, यानी कि अगर टोटल एनिमल जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनका नंबर वन पॉइंट सेवन मिलियंस है, तो वन पॉइंट सेवन मिलियन में तकरीबन वन पॉइंट थ्री मिलियन से ज़्यादा एनिमल्स हैं। अब सब एनिमल्स के एग्स एक जैसे नहीं होते हैं, तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनिमल्स जो हैं उनके डिफरेंट टाइप्स जो है वो एग्स होते हैं, इसलिए हम एग्स को डिफरेंट टाइप्स में जो है उसको कैटेगराइज करते हैं। तो अगर हम देखें तो एग्स की जो कैटेगराइजेशन है या क्लासिफिकेशन है वो बेसिकली दो टाइप्स, दो मेजर यानी कि उसको आ, कह सकते हैं कि उसकी जो वो डिवीजन के दो पैटर्न्स हैं या दो हमारे पास जो उसके बेसिस हैं। एक है classification of egg on the basis of the amount of yolk. ये कुछ एग्स हैं जिसमें अमाउंट ऑफ योक कम है, कुछ में दरमियानी है, कुछ में बहुत ज़्यादा है या ज़्यादा है। तो इस तरह से अमाउंट ऑफ योक के लिहाज से अगर एग्स की क्लासिफिकेशन करेंगे तो हम कहेंगे ए लेसिथल। ए लेसिथल का मतलब ए का मतलब विदाउट या ऑलमोस्ट ना होने के बराबर। तो ए लेसिथल एग, अब किसी एग में एग बिल्कुल हम ये तो नहीं कह सकते कि उसमें योक है ही नहीं, लेकिन बहुत लिटिल अमाउंट जो है वो तकरीबन निग्लिजिबल अमाउंट जो होगी तो हम उसको ए लेसिथल एग कहेंगे। इस तरह से माइक्रोलेसिथल एग आएगा, मीजोलेसिथल एग आएगा और मैक्रोलेसिथल एग जो है वो आ जाएगा। एग्स की अगर हम अमाउंट ऑफ योक के लिहाज से तरतीब नहीं बनाना चाहते, क्लासिफिकेशन नहीं करना चाहते, तो फिर हम एग की के अंदर योक की डिस्ट्रीब्यूशन के लिहाज से इसकी जो है वो क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। योक की डिस्ट्रीब्यूशन के लिहाज से हम एग्स की तीन कैटेगरीज बना सकते हैं। That is a homolecithal egg, जिसको आइसोलेसिथल एग भी बोलते हैं। इसी तरह से then the centrolecithal egg and then the telolecithal egg. सबसे पहले ए लेसिथल, अच्छा जो लेसिथल वर्ड है ना ये योक को रिप्रेजेंट करता है। Alecithal eggs, eggs without any yolk, यानी almost no amount of yolk present in the eggs. ये वो एग्स हैं जो कि हमारे पास आ जाते हैं प्लेसेंटल मैमल्स जो हैं वो। तो प्लेसेंटल मैमल्स के अंदर जो एग या एग के अंदर योक ऑलमोस्ट ना होने के बराबर है, बहुत कम होता है, तो very little, very very little amount, very little भी नहीं बल्कि क्या कहेंगे very very little amount of egg, that is amount of yolk जिस एग के अंदर होगी that will be the alecithal egg. तो एग्जांपल इसके हमारे पास मैमल्स हैं। कौन से मैमल्स हैं? Placental mammals.
माइक्रोलेसिथल एग्स, माइक्रो का मतलब क्या है? थोड़ी अमाउंट, लेसिथल मीन योक। तो ये वो एग्स हैं जिनके अंदर अमाउंट जो ऑफ योक लिटिल है, थोड़ी अमाउंट ऑफ योक मौजूद है। तो इसमें हमारे पास जो होते आ जाते हैं सी अर्चन आ जाएगा, एम्फीएक्सिस आ जाएंगे, ठीक है, मार्सुपियल मैमल्स आ जाएंगे। तो ये वो हमारे पास हैं जिसके अंदर आमतौर पर अमाउंट ऑफ योक कम होती है। मीज़ो, मीज़ो का मतलब था मॉडरेट, दरमियाना, लेसिथल मीन योक, तो mesolecithal eggs, eggs with moderate amount of yolk. तो इसमें योक की अमाउंट ना तो बहुत ज़्यादा होती है ना ही बहुत कम होती है। मेसोलेसिथल एग में हमारे पास जो है इसके एग्जाम्पल में हमारे पास लंग फिशेज आ जाएंगी और एम्फीबियंस आ जाएंगे। एम्फीबियन में हमारे फ्रॉग्स यानी कि फ्रॉग, टोड वगैरह के एग्स जो होते हैं मॉडरेट अमाउंट ऑफ योक जो है मौजूद होती है। मैक्रोलेसिथल, मैक्रो कहते हैं बड़ा लेवल, बड़ी अमाउंट। तो macrolecithal eggs mean the eggs with large amount of yolk, जिसके अंदर योक की अमाउंट ज़्यादा होती है। जैसे हैन का जो एग हम खाते हैं उसमें योक काफ़ी ज़्यादा होता है, बड़ी जर्दी उसके अंदर होती है। दैट्स इज एक्चुअली द अच्छा, योक के लिए आपने ये याद रखना है कि योक जो है एग के अंदर जो एग वाइट है वो डिस्कस नहीं होता है। एग वाइट का काम आमतौर पर प्रोटेक्शन होता है, जो एक्चुअली जो योक होता है वो यंग वन को फीड करता है। तो macrolecithal egg mean large amount of yolk जिनके एग्स में मौजूद है, they are macrolecithal eggs. अब इसमें हमारे पास आ जाएंगे रेप्टाइल और बर्ड्स, मोर प्रोमिनेंट हैं ये। रेप्टाइल और बर्ड्स के एग के अंदर लार्ज अमाउंट ऑफ योक जो है वो मौजूद है। एग की डिस्ट्रीब्यूशन अमाउंट ऑफ योक के अलावा जो दूसरा हमने पैटर्न कहा था कि that is the classification of egg on the basis of distribution of yolk. Distribution of yolk के लिए ऐसे तीन टाइप्स हैं। पहली टाइप है होमोलेसिथल, इसको आइसोलेसिथल एग्स भी बोलते हैं। होमो या आइसोलेसिथल एग्स वो हैं जिसमें योक इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है पूरे एग के अंदर, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन वाले एग्स जो हैं they are homolecithal eggs. इसके एग्जांपल हमारे पास हैं सी अर्चन है और मैमल्स के जो एग्स हैं they are homolecithal eggs. Centrolecithal eggs, centrolecithal eggs वो हैं जिसमें योक सेंटर में है। Centro mean centre, lecithal mean yolk. Yolk centre में है जबकि साइटोप्लाज्म जो है वो साइड पर चला जाता है। और ये एग्स जो हैं इसके एग्जांपल हमारे पास जो है वो they are the insects egg. Insect अगर एग्स देखेंगे उसका योक सेंटर में होता है जबकि साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस वगैरह जो है वो साइड्स पर मौजूद। ये सेम वही सिचुएशन बनेगी जो प्लांट्स के अंदर वैक्यूल बनाता है कि वैक्यूल सेंटर में है जबकि साइटोप्लाज्म सारा साइड पर होता है। इससे सेंट्रोलेसिथल एग्स में योक सेंटर में, साइटोप्लाज्म साइड पर होगा। टीलोलेसिथल, टीलो का मतलब क्या होता है? टीलो कहते हैं किनारे को, साइड को। तो लेसिथल मीन एक तरफ, तरफ यानी योक, यानी लेसिथल का मतलब है योक। तो टीलोलेसिथल ऐसे एग्स जिसमें योक एक तरफ और साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस दूसरी तरफ मौजूद होते हैं। तो इसमें हमारे पास जब वो telolecithal eggs are those in which yolk is present at one end या one side and cytoplasm and nucleus they are present on the other side.
तो टीलोलेसिथल एग्स की एग्जांपल हमारे पास जो है वो आ जाएंगे, एम्फीबियंस आ जाएंगे, रेप्टाइल्स और बर्ड्स जिसमें ज़्यादा अमाउंट ऑफ योक होता है वो आमतौर पर क्या होते हैं, टीलोलेसिथल एग्स हैं।